ओम श्याम्ति, 14 सेट्टेंबर के इशियरोदान में इपकाश हो गात है, परमात कहते हैं वैर संकलपों के कारण को जानकर उन्हें समाप्त करने वाले समाधान सरूभवा waste thoughts, वेच संकल्पों को जानना है उनका कारण क्या है तो वेच संकल्प उत्पन होने के मुखित दो कारण पर मत करते हैं एक है अभिमान और दूसरा है अपमान तो अभिमान अगर है तो मेर को क्यों नी बोला मेरी बात क्यों नी मानी मुझसे क्यों नहीं करवाया मैं होता तो ये करता और विवेस अंकल पाई पर मात्मा ने जिससे करवाया जिसका रोल था जिसका पाट था जिससे करवाना था परफिक्ट उसी से करवाया इसमें फिर अब इमान नहीं आता है और अपमान महसूस होना अभिमान है तो अभिमान भी महसुस होगा तो मेरे को कम क्यों मेरा भी ये पद होना चाहिए मेरे को भी आगे करना चाहिए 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 मतलब कि अभिमान है और क्योंकि नहीं करा जा रहा है आगे क्योंकि पद नहीं दिया जा रहा है इसलिए अपमान महसूस हो रहा है तो इसमें या तो अपना अपमान समझते हो या फिर अभीमान में आते हो नाम में, मान में, शान में, आगे आने में, सेवा में, अभीमान या अपमान महसूस करना यही वेर्थ संकल्पों का कारण है सोची के धहन से अभीमान या अपमान महसूस करना किसमें? नाम में, मान में, शान में, आग्याने में, सेवा में अभीमान या अपमान महसूस करना यही वेर्थ संकल्पों का कारण है इस कारण को जानकर निवारन करना ही समाधान सुरूब बनना है तो कहीं पर भी अगर हम दिल शकस्त हो रहे हैं हमें अपमान या भी मान आ रहा है तो हमें उसका root cause पता करना है कि कहीं न कहीं कोई न कोई सुक्षम इच्छा है चाहना है जो पूरी नहीं हो रही है इसका मदला हमारी परमात्मे से connection या link थोड़ा सा lose है जिस कारण से हम इनसानों से situation में इच्छाए मान शान की इच्छा रख रहे हैं इनसे मुक्त हों इच्छाओं से और सारे इच्छाए परमात्मा पर परमात्मा जब चाहें जैसे चाहें जिदर रखना चाहें जब सामने लाना चाहें उनकी इच्छाए अम शान्ति